धनबाद के जोड़ा फोकर्थाना शेत्र में पुलिस की ततपरता से मॉब लिंग्चिंग की बड़ी घटना घटने से बची जोड़ा फोकर्थाना शेत्र अंत्रगत फुस बंगला जरिया सिंद्री मुख्य मार्ग पर कुछ लोगों ने बच्चा चोरी के आरोप में एक पचास वर्षिय वृद्ध की जम कर पिटाई कर दी घटना के जानकारी पास की जोड़ा फोकर्थाने को मिली सूचना मिलते ही जोड़ा फोकर्थाना दल बल के साथ घटना स्थल पर पहुँच कर वृद्ध को बचाने की कोशिश की बीज बचाओं के दौरान पुलिस के उपर भी हुआ पत्राओं कड़ी मसकत के बाद जोड़ा पोकर इंस्पेक्टर सत्यम कुमार ने वृद्ध को बचाया पब्लिक की मूव विक्षिप्ट को छुड़ाने के लिए पहुचा थाना पुलिस की सक्ति के बाद लोग वे शान मुहरम को लेकर पुस पंगला चॉप पर जमें हुए थे चार पदादीकारी और तरिदा स्पोर्स थे वहाँ पर बैठ करके अंतिजार कर रहे थे ट्रैपिक कर रहे थे इसी बीच में अचानक हला हुआ कि कोई ब्यक्ती बच्चा चोड़ है बागा जा रहा है उसको लोग पकर रहे हैं तोर कर जाकर बेठने पर पाया गी एक टैंपू में एक ब्यक्ती बैठा हुआ है जिसके जोले में कुछ है अब वा तो यहां तक सुनाई पढ़ गई कि उसे जोले में बच्चा है उस जोले में बच्चा है बच्चा पो लेकर वो फाग रहा है और पब्लिक इसको खेर ली, हम लोग कोशिश किये कि टैंपू समयत उसको ठाना लाने का लेकिन फब्लिक के रेजिस्टेंस के कारण इसको नहीं ला सके तो मैंने उतर कर उसको कहा कि अमेरिक गाडी में फिर अपने बल पे उसको और फोर्सेश की महरत से उसको खडाते हैं तो अपने वीडियोग्राफी के सामने उस जोले को खुलवाया गया साथ में अरूब लगाने वाले के समुदाई के आम जनता के पांच लोग थे जोला खुलवा कर देखा गया तो उसके पहनने वाले कुवाने कपड़े थे विल्कुल गरीब ब्यक्ति है फागलियासा है जब ये बच् पुलिस के खिलाब पुब्लीक हो गई यहां तक की वह लगद्वाल कर खाना तक आ गए अलाकि खाने के बार उनको रोखी आगया रोखने में शक्षन होगे हैं लोग विल्कुलिस लग रहा था कि पुलिस जच्जा बच्चा चोरपो बचा रही है या फिर उनका मंसा था क पुलिक हम लोगों को खेंने की पुशिस की लेकिन उन्होंने रेजिस्टेंस किया है लाखिए ने वरियों कताबी कालियों को इसकी खिचना दूँगा और जैसा में देश होगा इसके उनकार अभी कर रही है लगातार सर मीटिंग के बाभजूद लोग नहीं समझ पा रहे हैं किस तरह कंट्रोल करना है उसके बाभजूद मूब कर रहे हैं तो क्या संदेश देंगे आगे यह मास्स साइकोजी है जो की बडल रहा है इसमें मीडिया भी कहीं नहीं दोसी है इसे ने किसी तरह से मीडिया यह सुरू में दिखा देती है कि यह बच्चा चूर ऐसा पकड़ा गया बच्चा चागिया लागादार प्रति दीन रथम कॉलन में चाबना जरूरी है कि बच्चोर के नाम पर हला करके वहां से जो भाग करका आया फुस बंगला से लोग सांती जाया रहा था लेकिन साली मार के आसपास में पहुंचने के बाद मिठाई दुकाने वहां से एकाइक जो सड़क पर दोड़ना सुरू किया बेतासा सब डेड़ सो आदमी के करीब ले आकर करके अपने अंदर में रखे लोग चाह रहा था वो लोग कि इसको हमको हमारे वाले करके उसके साथ में जो भी बेवार करता अब भी अगर पुलीस सब्ती नहीं पर अच्छा रहा तो कि मोड पर से लिया करके थाना पर रखा और कालता है पूरे मामले को कंट्रोल कर लिया बहुत कम समय क्या कहें आज आए दिन जो बचा चोर के मामले में है आम लोग पिटा रहे हैं उसको ले के क्या कहें यह तो बहुत गलत है और अफवा पर इस तरह का बात होता है अफवा पर तो लोगों को ध्यान ने देना चाहिए बार बार पुलीस और आम जंता जो भी समाज के लोग है समाजी के लोग इस पर कालता लगे हुए हैं इस तरह से नहीं होना चाहिए हम लोग भी कही बार यहां भी थाने में चार दिन पहले इस बात पर चर्चा हुआ सबी लोगों को बुला करके बोला गया कि भाई आप लोग इस तरह से सब को यागरुक की और एक अभी इस तरह से जिस तरह परकार से भी घटना घटा पुजमाला मोड में जवरन सुनते हैं कि टेंपू से खिच करके उसको लेकर जाने का प्रयास कर रहा था मन लिजी उसक प्रयंता को सयम बरतना चाहिए पुलिस पर विश्वास करना चाहिए और जो भी समाज के जागरुक लोग हैं उन लोग को आगे आगर के इस प्रक्राइब